इतिहास साक्षी है कि पुन्य भूमी भारत की गाथा भारत की अस्मिता, गौरो और रास्ट्रीय स्वाभिमान के लिए विदेशी आकरांताओं से संघर्ष की महान गाथा है बर-बर आकरांताओं ने भारत की आत्मा पर चोट करने और भारत का अपमान करने के लिए हमारी संस्कृती और आस्था के केंद्रों को धस्त किया सोमनात, काशी, मथुरा और अयोध्या के मंदिरों का तोड़ा जाना आज भी भारत की स्मृतियों में जीवित है सन 1528 में अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर का मुगल आकरांता बाबर द्वारा तोड़ा जाना ऐसी ही एक अच्छम में घटना थी जिसने सीधे भारत के सम्मान और आत्मा पर चोट की ती, कारण साफ था अयोध्या के श्री राम के मंदिर पर आकरमन भारत की आत्मा पर आकरमन था जहां हर भारतिये के रोम रोम में राम बसते हैं, वह भारत यह अपमान कैसे सहता राम मंदिर पर आकरमन भारत को आहत कर गया था विदेशी हमलावर अपनी बरबरता दिखाते गए और भारत अपने आत्म गवरों को फिर से पाने के लिए संघर्ष करता रहा। भारत राम लला की जन्म स्थान पर बाबर के नाम पर बने एक धांचे को देखता और उसे हटाने का संकल्प लेकर शक्ती संजोया करता। हिंदु समाज आत्म सम्मान के रण में डटा रहा और लगातार हमलावरों द्वारा बनाए गए बाबरी धांचे को हटाने के लिए लड़ता रहा। सरयू कई बार रक्त से लाल हुई। कभी स्थानी अशाशकों ने तो कभी साधू संतों और राम भक्तों ने राम जन्म भूमी की मुक्ती के लिए अपने प्राणों की आहुती दी। 15 अगस्त 1947 को देश की आजादी के साथ सेकडों सालों से चले आ रहे इस संघर्ष में नई उर्जा और एक नया मोड़ा है। अचानक 23 दिसंबर 1949 को बाबरी धांचे में श्री राम लला प्रकट हुई। हजारों राम भक्त दर्शन के लिए उमड पड़े। तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नहरू ने उत्तर प्रदेश सरकार को श्री राम लला को विवादित धांचे से हटाने का आदेश दिया। उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या के कलेक्टर को यह काम दिया और यह निर्देश भी की जरूरत पढ़ने पर विबल का प्रयोग भी करें। अयोध्या के कलेक्टर ने सरकार को उत्तर दिया कि यह नर्संग हार के बिना संभव नहीं है। और फिर भी वह ऐसा चाहती है तो किसी दूसरे कलेक्टर से है काम करवा ले। परिणाम सरूप राम लला के मूर्थी वहीं विराजबान रही। विवाधित धांचे को बंद कर दिया गया। केवल पुजारी को सेवा अर्चना के लिए भीतर जाने की अनुमती थी। फिर भी राम भक्त विवाधित धांचे के बाहर से प्रभू श्री राम की आराधना करते रहे। भारत के हिंदू समाज के लिए चनोतियां और बढ़ गई। मामला अदालत में गया। विवक्षी दलद्वारा अदालत में भगवान श्री राम के अस्तित्व पर सवाल उठाए गया। उनके अयोध्या में ही जन्म लेने का प्रमान मांगा गया। भारत का जन्मानस अब आहतो उठा था। आजाद भारत में भी हिंदू समाज को अपनी आस्था और श्रध्धा के लिए संघर्ष करना पड़ रहा था। चनोतियों के इस समय में सन 1984 में विज्ञान भवन दिल्ली में विश्व हिंदू परिशद ने धर्मसंसत का आयोजन किया। इस संसत में देश भर के संतों ने राम जन्म भूमी की मुक्ति के लिए आवान किया और राम जन्म भूमी मुक्ति यग्य समीति का गठन किया। धर्मसंसत ने राम जन्म भूमी की मुक्ति और वहां भगवान श्री राम के भव्य मंदिर बनाने के भारत के जन्मानस के संकल्प को फिर से दोराया। विश्व हिंदू परिशद के नेत्रित्व मे मंदिर निर्मान के लिए पूरे देश में अभूत पूर्वा अंदोलन की शुरुआत हुई सन 1989 में विश्व हिंदू परिशत द्वारा गाउं गाउं से राम शिला पूजन करके अयोध्या भेजी गई दो लाग 75,000 गाउं से राम शिलाएं अयोध्या पहुँची भव्य राम मंदिर के शिला नियास का निर्णे हुआ पुज्य संत महात्माओं और हिंदू समाज के अन्य प्रमुख नेताओं के निर्णे के अनुसार अनुसूचित जाती के प्रमुख नेता श्री कामेश्वर चौपाल ने 9 नवंबर 1989 को मंदिर निर्मान का पहला पत्तर रखा राम जन्म भूमी पर मंदर निर्मान के लक्ष की पूरती के लिए सन 1990 में सोमनाच से अयुध्या के लिए श्री लाल कृष्ण आडवानी ने रथयात्रा की शुरुआत की, देश में जन भावनाओं का ज्वार उबढने लगा। परिशद ने देश वासियों से अयुध्या में जन्म भूमी पर मंदर निर्मान के लिए 30 अक्टोबर और 1 नवंबर 1990 को कार सेवा का आवाहन किया। अयुध्या में परिंदे को भी पर्न मारने देने की घोशना की स्थितियां गंभीर हो गई। अयुध्या से 100-200 किलो मीटर दूर रेल गाडियां रोक दी गई। अयुध्या युद्ध भूमी बना दी गई। मार्ग बंद, रेल बंद, चप्पे चप्पे पर पुलिस। अयुध्या सैनिक छावनी में बदल गई। राम के घीत, गाते, होटों पर हसी और पाउं में च्छाले लिए, राम काज के लिए राम भक्त देश विदेश से अयुध्या पहुची गए। कार सेवकों पर गोलिया चले, अनेक कार सेवक शहीद हुए। आजाद भारत में जन्मभूमी पर राम मंदिर के लिए कार सेवकों ने फिर एक बार अपना बलिदान दिया। पर कार सेवकों ने विवादित धांचे पर भगवा तहरा ही दिया और इस तरह कार सेवा सफल हुई। श्री राम जन्बभूमी आंदोलम ने भारत की सुप्त आत्मा को जगजोर कर जगा दिया था। विश्वे हिंदू परिशद ने फिर एक बार 6 दिसंबर 1992 को कार सेवा का आवाहं किया। राम भक्तों को कार सेवा करने देने के लिए अदालत में प्रार्थना की गई पर अदालत में कोई निर्णे नहीं दिया। श्री राम जन्व भूमी से बावरी ठाचा सदा के लिए हट गया। यह क्षण शौर्य न्याय और सत्यमेव जयते का क्षण था। यह तो धर्मस्ततो जय का क्षण था। पर संघर्ष की गाथा यहां जाकर भी नहीं रुखी। चटमस सेकुलर वादिय द्वारा भारत और भगवान श्री राम के इतियास को जुठलाने के लिए अदालतों में चनौतियां का सिलसला चलता रहा जो 1950 से चल रहा था। पर सत्य को तो जीतना ही था। भारत सरकार ने 5 फरवरी 2020 को श्री राम जन्म भूमी तिर्थक शेत्र नाम के ट्रस्ट का गठन किया। और राम जन्म भूमी न्यास की भूमी जो सरकार द्वारा अधिकरहित की गई थी उसे ही नव निर्मित न्यास को वापस दे दिया गया। पांच अगस्त 2020 को भारत के प्रथान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने श्री राम जन्म भूमी तिर्थक शेत्र के अध्यक्ष पुझ्य महंत निर्थ्य गोपाल दास। राश्ट्रीय स्वयम सेवक संग के पुझ्य सरसंग चालक डॉक्टर मोहन भागवत एवं उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री श्री योगी आदित्यनात की उपस्तिती में श्री राम जन्म भूमी पर भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के लिए भूमी पूजन कर निर राश्ट्रीय अस्मिता के लिए इतना लंबा संगर्ष विश्व के इतिहास में बेजोड है श्री राम भारत की आत्मा भारत की परिभाशा हमारे राश्ट्रीय आदर्शों और जीवन मुल्यों के प्रतिनिधी मर्यादा पूर्शुत्तम है जो हर हिंदू के होठों पर ज जन जन को एकात्मता के बंधन में बांधने वाले रक्षा सूत्र है